हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त Dr kanhaiya, bikaner rajasthan से। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं कि ये जो एंजाइटी है, ये जो पैनिक है, ये जो overthinking है, ये जो negativethinking है, ये जो जितने प्रकार का जो डर है, ये जो ओसीडी, ये सारी चीजें जो है वो क्यों होती है, इसके एक रूट के ऊपर हम बात करने वाले हैं। अगर इसकी जड़ को हमने बहुत अच्छे से समझ लिया, अंडरस्टैंड कर लिया, तो हम इन सारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को हराने में कामयाब हो जाएंगे। ये जो रूट है वो क्या है दोस्तों, ये जितनी भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, जितना भी प्रकार का फियर है, ये फियर हमें इसलिए लगता है क्योंकि जो हमारे दिमाग में सोच चल रहा है, जो हमारे दिमाग में सोच चल रहा है, उसी सोच को हम सभी सच मान रहे हैं। जो हमारे दिमाग के अंदर सोच चल रहा है, उस सोच को हम क्या मान रहे हैं? सच मान रहे हैं। और इसी सच मानने के कारण हमारे अंदर जितनी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स है, ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स होती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं, दिमाग में सोच आ रहा है, विचार आ रहा है कि मुझे हार्ट अटैक आ जाएगा, जबकि सच्चाई यह है कि हार्ट से रिलेटेड सारे इन्वेस्टिगेशंस नॉर्मल है, हार्ट से रिलेटेड सारी जांचें नॉर्मल है, लेकिन सोच ये आ रहा है कि हार्ट अटैक आ जाएगा, इसको हम क्या मान रहे हैं? सच मान रहे हैं। और इसी सच मानने की वजह से ही हमें यहां पर क्या होती है, बहुत ज्यादा घबराहट होती है, बहुत ज्यादा बेचैनी होती है। दिमाग में सोच आ रहा है कि मुझे कुछ हो जाएगा और इसको हम क्या मान रहे हैं? सच मान रहे हैं। क्या सच मान रहे हैं कि मुझे कुछ हो जाएगा, मैं सड़क पे जा रहा हूं मुझे कुछ हो जाएगा, मैं लिफ्ट में जा रहा हूं मुझे कुछ हो जाएगा, मैं भीड़ में जा रहा हूं मुझे कुछ हो जाएगा, मैं अकेले कहीं पर जा रहा हूं मुझे कुछ हो जाएगा। और इसी चीज को हम क्या मान रहे हैं? सच मान रहे हैं। दिमाग में सोच आ रहा है कि मेरी डेथ हो जाएगी, और ये जो डेथ हो जाएगी इसी सोच के आधार पर हम अभी इसको सच मान रहे हैं कि नहीं, अभी बस मैं मरने ही वाला हूं, मुझे कुछ हो जाएगा, और इसी वजह से हमें क्या लग रहा है? डर लग रहा है। अच्छा, ये डर क्यों लग रहा है? समझने की बात है कि सिर्फ दिमाग के अंदर सोच आ रहा है, सिर्फ दिमाग के अंदर थॉट आ रहा है, ये सिर्फ एक सोच है, ये सच्चाई नहीं है, ये रियलिटी नहीं है। अभी हाल ही में एक व्यक्ति से बात कर रहा था तो उनसे डिस्कशन चल रहा था, तो डिस्कशन डिस्कशन में ये बात आई कि देखिए हम अभी मिल रहे हैं, पता नहीं कल क्या हो परसों क्या हो, हो सकता है आप ये न्यूज़ सुने कि भी मैं Dr kanhaiya से बात कर रहे थे और Dr kanhaiya तो बात करते रहे, कर रहे थे, अभी सलट गए। तो वो बोले कि नहीं नहीं सर आप ऐसी बातें मत करो, आपको डेथ के ऊपर बात नहीं करना सर, डेथ की बात नहीं करनी चाहिए। यहाँ पर एक चीज़ बहुत अच्छे से समझना दोस्तों, बात कर रहे हैं, सोच है, वो एक थॉट है। अच्छा, बात करने से क्या ऐसे होने वाला है कि आपकी जो डेथ है वो जिस मोमेंट पे होनी है उस मोमेंट से पहले हो जाएगी, उस मोमेंट से दस दिन पहले हो जाएगी, उस मोमेंट से साल भर पहले हो जाएगी? या अगर बात नहीं करने से ऐसा होने वाला है कि जो डेथ है वो जिस मोमेंट पे होनी है उस मोमेंट से दस दिन बाद में होगी, या एक घंटा बाद में होगी, या एक साल बाद में होगी? ऐसा कुछ भी नहीं है। जो जिस मोमेंट पे होना है वो उसी मोमेंट पे होना है। हमारे सोचने से, हमारे विचार करने से, हमारे उसके ऊपर बातचीत करने से कुछ भी नहीं होने वाला। ये सिर्फ एक सोच है, ये सिर्फ एक थॉट है, ये रियलिटी नहीं है। और सारी की सारी जो गड़बड़े हैं, सारी की सारी जो परेशानियां हैं, वो सारी परेशानियां इसी वजह से है कि हम हमारी सोच को ही सच मान बैठे हैं। जो दिमाग में विचार आ रहा है उस विचार को ही हम क्या मान बैठे हैं, सच मान बैठे हैं। इसी मानने की वजह से हमारा जो दिमाग है वो इस सोच से क्या करता रहता है, लड़ाई लड़ता रहता है। हमारा जो दिमाग है वो इससे लड़ना शुरू कर देता है। और जैसे ही लड़ना शुरू करता है तो लड़ाई के अंदर क्या है कि भाई साहब ये सोच आ रहा है, भाई इस सोच को हटाओ। अब लड़ाई यहां शुरू हो जाती है कि सोच से हम क्या कर देते हैं, लड़ना शुरू कर देते हैं। एक चीज बहुत अच्छे ध्यान रखना, जैसे मान लीजिए कि हम बात कर रहे हैं बीकानेर के रसगुल्ले बड़े फेमस है, बीकानेर की नमकीन बड़ी फेमस है, तो मैं आपको कह रहा हूं कि आप सोचिए कि आप अभी बैठे हैं और आपके मुंह में रसगुल्ला जा रहा है, आपके मुंह में बीकानेर की नमकीन जा रही है और आपको उसका स्वाद आ रहा है, तो क्या आपको स्वाद आ जाएगा? सर मजाक कर रहे हो, ऐसा स्वाद कैसे आ जाएगा? सोचने से कोई स्वाद थोड़ी आता है। नहीं, मैं कह रहा हूं कि आप सोचिए आपको स्वाद आ जाएगा। स्वाद तब आएगा जब आप उसको रियलिटी में खाओगे। खाली सोचने से कोई स्वाद नहीं आने वाला, उसी तरीके से सोचने से कुछ भी नहीं होने वाला, ना अच्छा ना बुरा, कुछ भी नहीं होने वाला। सोचने से खाली इमोशंस, हम अगर उस सोच को रियलिटी कंसिडर कर रहे हैं, हम अगर उस सोच को सच मान रहे हैं, तो उसके कारण हमें घबराहट जरूर हो सकती है, हमें डर जरूर लग सकता है, हम एंजाइटी में जरूर जा सकते हैं, हम overthinking में जरूर जा सकते हैं, हम negativethinking में जरूर जा सकते हैं, हम पैनिक हो सकते हैं। लेकिन इसके अलावा कुछ भी नहीं होने वाला। इसके ये नहीं है कि अगर आपके दिमाग में ये सोच आ रहा है कि नहीं मेरे को हार्ट अटैक आ जाएगा तो सच में आ जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। सर कुछ लोग कहते हैं कि जैसा सोचते हो वैसा हो जाएगा, तो दिमाग में आ रहा है तो सच में कहीं हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये बहुत ही ज्यादा बढ़ा चढ़ा के बोली गई लाइनें हैं, बहुत ही ज्यादा जनरलाइज्ड स्टेटमेंट्स है। सोचने से कुछ भी नहीं होता।
सोचने से अच्छा मेरे दिमाग में सिर्फ थॉट आ रहा है कि कहीं मैं पागल तो नहीं हो जाऊंगा, कहीं सच में पागल तो नहीं हो जाऊंगा ना, ऐसा कुछ नहीं है। सोचने से कोई व्यक्ति पागल नहीं होता। इस चीज को बहुत अच्छे से समझ लेना है कि ये सिर्फ हमारी सोच है, ये सिर्फ हमारी कल्पना है, ये रियलिटी नहीं है। और जब हम इसको रियलिटी कंसीडर करना शुरू करते हैं तो हम इन सब को हटाने की कोशिश में लग जाते हैं कि नहीं यार, ये विचार मेरे दिमाग में नहीं आना चाहिए। अब नहीं आना चाहिए तो हम पूरे दिन इसको क्या करते रहते हैं, हटाना शुरू कर देते हैं। अब जब आप इसको हटाना शुरू करोगे तो आपका पूरा ध्यान कहां लगेगा, हटाने पे ही लगेगा ना। अब किसको हटा रहे हो, इस विचार को हटा रहे हो। और विचार तो है वो तो दिमाग का एक आउटकम है। आपका ब्रेन जो है, आपकी जो दिमाग की मशीन है, वो बनी इसी तरह से कि उसके अंदर किसी भी तरह का थॉट प्रोड्यूस हो सकता है, किसी भी तरह का विचार प्रोड्यूस हो सकता है, तो उसके अंदर तो ये प्रोड्यूस होगा ही होगा। अब जब आप इसको हटाने की कोशिश लगते हो ना, तो आपकी पूरी की पूरी कॉन्शियस इसके ऊपर शिफ्ट हो जाती है। और जब आपकी कॉन्शियस शिफ्ट होती है ना, हर वक्त दिमाग में यही चलता है। फिर तो ये था सर, अब तो पहले तो कभी कभार चल रहा था सर, अब तो पूरे दिन यही चलता रहता है। चलेगा ही वो तो, क्यों? क्योंकि आपने अपना पूरा कॉन्शियस इसके ऊपर शिफ्ट कर दिया। और जब हमारा कॉन्शियस पूरा इस पर शिफ्ट हो जाता है, पूरे दिन हमारे दिमाग में यही चलता रहता है। मतलब आप जिस चीज से दूर भागने की कोशिश कर रहे हो, आप जिस चीज को हटाने की कोशिश कर रहे हो, मजे की बात कि वही चीज आपके दिमाग में हर वक्त जकड़ने लग जाती है। धीरे धीरे इसका पैटर्न और मजबूत हो जाता है, इसका लूप और मजबूत हो जाता है, और हम पूरी तरह से इसी की क्या है कि गिरफ्त में आ जाता है। पूरे दिन वही चलता रहता है दिमाग के अंदर। और जो चल रहा है उससे डर रहे हैं क्योंकि उसको रियलिटी कंसीडर किए हैं, उसको वास्तविकता समझे हैं, तो उसके कारण डर भी बहुत ज्यादा लगता रहता है। बाकी काम सारे छूट जाते हैं, क्योंकि बाकी काम करने के लिए कॉन्शियस का उन कामों में होना जरूरी है ना। अब बाकी काम सारे छूट जाते हैं, क्यों? क्योंकि हमारी कॉन्शियस उसके अंदर है नहीं। अब जब कॉन्शियस उसके अंदर है नहीं तो ना वो काम मजेदार रहेगा, ना वो रिश्ता मजेदार रहेगा, ना वो साधन सुविधाएं मजेदार रहेगी जिन साधन सुविधाओं को इकट्ठा करने में हम बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं अपनी जिंदगी में। कुछ भी हमारे लिए मजेदार नहीं रहता। मतलब यूं समझिए कि मान लीजिए कि किसी गर्दन, किसी के गर्दन के ऊपर तलवार लटकी हुई है कि भाई कुछ भी बोलोगे ना तुम्हारी गर्दन उड़ा देंगे, उसको डर लग रहा है, तो ऐसी डर की स्थिति में वो कैसे खाने का मजा ले सकता है? ऐसे डर की स्थिति में वो कैसे जीवन का मजा ले पाएगा? तो वो इतने डर के अंदर अपने आसपास की सराउंडिंग के साथ में डिस्कनेक्ट हो जाता है। अब उसकी कॉन्शियस जो है वो उस डर वाले थॉट के ऊपर क्या होती है, डाइवर्ट होती रहती है, उस रियलिटी के ऊपर ही डाइवर्ट होती रहती है जिसको उसने समझ रखा है। अब यहां से हटाने की कोशिश कि नहीं सीधा हटा लूं क्योंकि इससे मेरा काम अफेक्ट हो रहा है, तो हम फिर यहां पर अलग-अलग तरीके अपनाते रहते हैं। लेकिन जब तक वो तरीके अपनाते रहते हैं, जब तक हम अपने थॉट को डाइवर्ट करने की कोशिश में लगे रहते हैं, जैसे कुछ लोग ध्यान लगा रहे हैं, कुछ लोग मेडिटेशन कर रहे हैं, कुछ लोग चैंटिंग कर रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, कुछ और एक्टिविटीज में अपने आप को डाइवर्ट करने की जबरदस्ती हम कोशिश कर रहे हैं, तो जब तक आप डाइवर्ट करते रहते हो तब तक तो इस पे ध्यान नहीं जाता, तब तक हम अच्छा फील कर लेते हैं। जैसे ही ध्यान जाता है फिर से वही घबराहट।
और इसी की वजह से लोग मुझे बोलते हैं कि सर हम अकेले नहीं रह पाते, लोगों के बीच में रहते हैं ना तब उनसे बातचीत होती रहती है। अच्छा, बातचीत होती रहती है तो हमारा ध्यान है वो उनकी बातों पे रहता है, तो हमारे खुद के अंदर जो कचरा है ना उसके अंदर हमारा ध्यान नहीं जा रहा, और उसके अंदर जब हमारा ध्यान नहीं जा रहा तो हमें डर नहीं लगता। लेकिन सर जैसे ही अकेले होते हैं ना बड़ी दिक्कत होती है सर, अकेले रह नहीं पाता, बहुत घबराहट होती है, बहुत डर लगता है। क्यों? क्योंकि जैसे ही अकेले होते हो तो जो आपकी कॉन्शियस को डाइवर्ट करने वाला जो फोर्स था वो फोर्स जैसे ही खत्म होता है अकेलेपन में, क्योंकि अब आपकी कॉन्शियस किसी और मुद्दे पर डाइवर्टेड नहीं है। वर्क कर रहे हो तब डाइवर्टेड है, बात कर रहे हो तब डाइवर्टेड है, मूवी देख रहे हो तब डाइवर्टेड है, मोबाइल चला रहे हो तब डाइवर्टेड है। जैसे ये सब हटता है वापस हमारा कॉन्शियस हमारे पास आता है, हमारे मुद्दों पे आता है, फिर से घबराहट होने लग जाती है, फिर से पैनिक होने लग जाते हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है, अगर हमें इस प्रॉब्लम से बाहर निकलना है दोस्तों, तो ये चीज हमें बहुत अच्छे से क्लियर करना पड़ेगा, अपने आप को एक इंसाइट लेवल पर इसको क्लियर करना पड़ेगा कि भाई साहब ये सिर्फ एक सोच है, सच्चाई नहीं है, ये सिर्फ एक कल्पना मात्र है, मेरे दिमाग के विचार है, एक्चुअल में कुछ है ही नहीं। अगर एक्चुअल में होता तो एक बात बताइए, पिछले एक साल से मेरे दिमाग में आ रहा है, पांच साल से मेरे दिमाग में आ रहा है, दस साल से मेरे दिमाग में आ रहा है, तो हुआ क्यों नहीं? क्योंकि वो सिर्फ एक कल्पना है, रियलिटी नहीं है, वो सिर्फ एक सोच है, सच्चाई नहीं है। अगर सच्चाई होता तो पहले दिन आता तब भी हो जाता ना, नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि वो सिर्फ एक सोच है, रियलिटी नहीं है। और हम सिर्फ इन्हीं विचारों को कि मैंने ऐसा किया तो ये हो जाएगा, ये नहीं किया तो वो हो जाएगा, इन्हीं विचारों को हमने क्या मान रखा है? रियलिटी मान रखा है। और इसी रियलिटी की वजह से हमारे अंदर ये सारे डर, घबराहट, बेचैनी, पैनिक, overthinking, ओसीडी सब कुछ हमारे अंदर क्रिएट हो रहा है। तो इस बात को बहुत अच्छे समझना दोस्तों, समझना कि ये सब कुछ कल्पना है, ये सिर्फ विचार है, थॉट्स है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। हमें बार-बार अपने इन थॉट्स को ब्रेक करना पड़ेगा, तोड़ना पड़ेगा, चैलेंज करना पड़ेगा कि भाई साहब ये रियलिटी नहीं है। इसके फेवर में हमें एविडेंसेस अपने आप को देने पड़ेंगे कि ये सिर्फ एक थॉट है, ये सिर्फ एक कल्पना है। इसके लिए हमें बार-बार यहां पर CBT का प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जब अपन CBT का प्रैक्टिस करते हैं तो धीरे-धीरे हमारा जो माइंड है ये एक्सेप्ट करना स्टार्ट कर देता है कि ये सिर्फ एक कल्पना है, रियलिटी नहीं है, सिर्फ एक सोच है, रियलिटी नहीं है, वास्तविकता नहीं है। अच्छा, कई बार लोग मुझे कहते हैं कि सर हम जानते हैं सर कि ये सब कल्पना है, ये सिर्फ एक सोच है, लेकिन फिर भी डर लगता है। अच्छा, ये जो हम जानते हैं ना, ये सिर्फ ऊपरी ऊपरी तौर पर, क्योंकि दूसरे लोगों ने कह दिया इसलिए हमने भी अपने आप को रटवा दिया कि ये सिर्फ क्या है, सोच है, लेकिन भीतर का मन तो अभी भी इसको क्या मान रहा है, सच मान रहा है। कल को सर ऐसा हो गया तो, आप तो कह रहे हो कि अकेले जाओ, अकेले गया, कल को वहां कुछ हो गया तो, आप तो कह रहे हैं कि ट्रेन में घुस जाओ, ट्रेन में घुस गए, कल को अगर ट्रेन में कुछ हो गया तो, ये सब चीजें डराती है सर। वो तभी डराती है, क्यों? क्योंकि हमने अभी इस सोच को कल्पना अंदर से मानना शुरू नहीं किया, भीतर से हमारा जो खुद का जो कंक्लूजन है वो कंक्लूजन इस बात पे नहीं आया है कि ये सिर्फ सोच है, सच्चाई नहीं है। जिस दिन हमारा ये कंक्लूजन इस बात पे आ जाएगा, हमारा अंदर का, हमारे मन का, कि ये सिर्फ सोच है, सच्चाई नहीं, उस दिन हमारी सारी की सारी overthinking जीरो हो जाएगी, हमारा सारा का सारा एंजाइटी जीरो हो जाएगा, overthinking जीरो हो जाएगा, negativethinking जीरो हो जाएगा, ओसीडी जीरो हो जाएगा, संपूर्ण स्ट्रेस, डर, हमारा सब कुछ क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, मतलब नॉर्मल हो जाएगा। तो क्या इससे पूरी तरह से बाहर निकला जा सकता है? पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट इससे हम बाहर निकल सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और दोस्तों हम लोगों ने इस सोच को सच्चाई से कैसे डिफ्रेंशिएट करें, कैसे हम इस चीज़ को चैलेंज करें कि ये सिर्फ एक इमेजिनेशन है, इसके ऊपर हमने एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का एक पूरा कोर्स लॉन्च किया हुआ है CBT का, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसको आप एनरोल करके, जिसको आप अपने भीतर इंस्टॉल करके अपनी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ख़त्म करने में बहुत अच्छे से मदद ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।